नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। देखिए, lalu prasad yadav से जुड़ा हुआ बड़ा अपडेट निकल कर सामने आया है। जी हां, lalu prasad yadav अब Singapore नहीं जा रहे हैं। lalu prasad जो Singapore जाने वाले थे, किडनी ट्रांसप्लांट के बाद रूटीन चेकअप होने वाला था, उसका प्लान अब कैंसिल हो गया है। कैंसिल इसलिए कि 13 अप्रैल को ही उनको जाना था। फिलहाल वो Misa Bharti के दिल्ली स्थित आवास पर स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं, लेकिन अब वो प्रोग्राम रद्द हो गया है। आगामी कितनी तारीख को अब वो जाएंगे ये तो अभी निर्धारित नहीं है, लेकिन Singapore जाने का जो प्रोग्राम था वो अब रद्द हो गया है। ये पूरे मामले को अगर जोड़कर देखा जाए तो मौजूदा समय में नीतीश कुमार जिस तरीके से विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए, एक धार देने के लिए Delhi में जमावड़ा है लगाए हुए हैं, खुट्टा गाड़े हुए हैं, उसी को जोड़कर इस मुहिम को भी देखा जा रहा है कि lalu prasad ही मौजूद हैं Delhi में, तो नीतीश कुमार का सभी नेताओं के बीच मूवमेंट हो रहा है। राहुल गांधी का नाम हो, अरविंद केजरीवाल का नाम हो या फिर दूसरे विपक्षी नेताओं का, वरना नीतीश कुमार इतना आसान से विपक्षी एकता को मजबूत करने में कामयाब नहीं हो पाते या कहें कि सभी नेता उनसे मिल पाते। तो lalu yadav का सेहत से जुड़ा हुआ मामला था। अगर बात lalu yadav का सेहत का करें तो पिछले दिसंबर में 5 तारीख को उन्होंने किडनी ट्रांसप्लांट कराया था और उनकी बेटी रोहिणी आचार्य ने उन्हें डोनेट किया था, जिसके बाद रोहिणी आचार्य की बिहार में खास करके lalu समर्थक और राजद कार्यकर्ताओं के बीच में काफ़ी चर्चा का विषय आया था और बहुत सारे लोग चर्चा भी कर रहे थे, बेटी हो तो रोहिणी आचार्य के जैसा। लेकिन lalu yadav का जो रूटीन चेकअप होना था Singapore में होना था, वो अब फिलहाल टल गया है और Delhi में ही रहकर अभी फिलहाल वो राजनीति की तमाम जोड़ घटाव और गुना भागा पर नज़र बनाए हुए हैं। हालांकि मौजूदा समय में डिप्टी सीएम tejashwi yadav भी साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के Delhi में हैं और वो भी आगामी 2024 में कैसे मोदी का यानी नरेंद्र मोदी का अश्वमेध घोड़ा को रोका जाए, कैसे एनडीए को सत्ता से बाहर किया जाए, इन तमाम बातों को लेकर लगातार चर्चा हो रही है और इस सारे केंद्र बिंदु में lalu yadav भी बने हुए हैं और चेहरा नीतीश कुमार का आगे किया जा रहा है ताकि 2024 के मुहिम में सबको साथ लाया जाए, सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए, चाहे वो समाजवाद का नारा देने वाला नेता हो या फिर दूसरे धर्मनिरपेक्ष आंदोलन की कहने वाली बात, या कहें कि सेकुलरिज्म जो आवाज़ लगातार देश में उठाया जाता है उसको मजबूती देने का ये काम किया जा रहा है। तो नीतीश कुमार और फिर lalu yadav का स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ ये अपडेट सामने निकल कर आया था। मैंने आपको ये दिखाने और पहुंचाने की कोशिश करी किया हूं। आप इस खबर के बारे में, खास करके lalu yadav स्वास्थ्य के बारे में और दूसरी विपक्षी एकता के बारे में आप क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर हम आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।